हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल bird dreams. दोस्तों आज का video का टॉपिक है कि हमने bajri toto की जो मादा जो ख़रीदी होती है, कभी-कभी उसमें कमी होती है जिसकी वजह से जो फीमेल जो होती है हमारी, वो ना तो मेल को मैटिंग करने देती है, ना ही वो मटकी में जाती है और ना ही वो ब्रीड करती है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह की फ़ीमेल आपको लेनी चाहिए मार्केट से। कुछ सात निशानियाँ बताऊँगा जिनको देखकर ही आपको फ़ीमेल को ख़रीदना चाहिए। जब आप ये सब निशानियाँ देखकर फीमेल को ख़रीदेंगे तो ऐसी फीमेल जो है आपके घर आकर बहुत जल्दी ब्रीड करेगी और मेल के साथ बहुत जल्दी अपना पेयर लगा लेगी। और दोस्तों अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों सबसे पहली जो आपको चीज़ देखनी है फ़ीमेल ख़रीदने से पहले, वो आपको ये करना है कि कभी भी आपको एडल्ट फ़ीमेल नहीं ख़रीदनी है। देखिए भले ही आप एडल्ट मेल लेकर आ जाएं, लेकिन फ़ीमेल आपको कभी भी एडल्ट नहीं लेनी है। देखिए एडल्ट फ़ीमेल लेने के काफ़ी ज़्यादा नुकसान होते हैं। तो एडल्ट फ़ीमेल का पहला ये नुकसान होता है लेने का दोस्तों कि वो जो है उसमें कोई ना कोई ऐसी कमी होती है जिसकी वजह से ही वो बंदा उसे सेल कर रहा होता है। या तो वो मैटिंग नहीं करने देती है मेल को, किसी मेल से पेयर नहीं लगाती है, या उसके एग्स फर्टाइल नहीं होते हैं, या वो ब्रीड नहीं करती है। तो फीमेल आप कभी भी एडल्ट ना लें दोस्तों। एडल्ट फीमेल में हमेशा कमी होती है। और अगर आप एडल्ट फीमेल लेकर आते हैं तो उसका दूसरा नुकसान ये होता है दोस्तों कि मान लीजिए आपका मेल उससे छोटी एज का है, तब वो बिल्कुल पेयर नहीं लगाएगी उस मेल के साथ, मेल को परेशान करती रहेगी। मेल उसके पास जाएगा, मैटिंग करने की कोशिश करेगा, लेकिन फीमेल मैटिंग नहीं करने देगी उसे। तो आप इस बात का ख्याल रखें, हमेशा फीमेल जो है आपको सेमी एडल्ट ही ख़रीदनी है, कभी भी फीमेल आपको एडल्ट नहीं ख़रीदनी है। सेमी एडल्ट फीमेल लेकर आएंगे तो वो मेल जो होगा उससे बड़ी एज का होगा, उसे बहुत जल्दी ब्रीड पर ले आएगा और वो बहुत जल्दी ही मेल के साथ पेयर भी लगा लेगी। तो आपको इस बात का हमेशा ख्याल रखना है कि फ़ीमेल जब भी आपको ख़रीदनी है वो एडल्ट नहीं ख़रीदनी है, सेमी एडल्ट फ़ीमेल ख़रीदनी है। और दोस्तों दूसरी निशानी मैं बताता हूँ कि आपको क्या देखकर फ़ीमेल ख़रीदनी है। तो आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आपको जब भी फ़ीमेल लेनी है तो वो फ़ीमेल मोटी ना हो, आपको हमेशा स्लिम फ़ीमेल लेनी है जो पतली हो और ज़्यादा मोटी ना हो। मोटी फ़ीमेल जो होती है उसमें ज़्यादातर चर्बी लगे होने का रिस्क होता है दोस्तों। तो कभी भी आप मोटी फ़ीमेल को ना लें, उसकी एज भी ज़्यादा होती है और जो है उसको चर्बी भी लगे होने का रिस्क हो सकता है। तो आप मोटी फ़ीमेल ना लें, स्लिम फ़ीमेल लें।
और दोस्तों तीसरी निशानी जो आपको देखनी है फ़ीमेल को लेने से पहले, वो आपको ये देखना है कि आपको उसकी वेंट को चेक करना है। पूंछ के नीचे का जो हिस्सा होता है आपको उसे देख लेना है अच्छे से कि वहाँ से पर वगैरह तो नहीं हट रहे, वहाँ मोटा मोटा महसूस तो नहीं हो रहा। भले ही जो बंदा आपको बेच रहा है वो आपसे ये कहे कि भाई इसके अंडा है, आप इसको ले जाइए, आपके घर जाकर ये अंडा दे देगी, लेकिन आपको उसकी बात में नहीं आना है। ऐसी फ़ीमेल आपको बिल्कुल भी नहीं ख़रीदनी है, क्योंकि ज़्यादातर चांस ये होते हैं ऐसी फ़ीमेल को चर्बी लगी होती है और वो जो है कभी भी ब्रीड नहीं करेगी। तो जिसकी भी फ़ीमेल को आपको लगे कि उसकी वेंट फूल रही है और वहाँ से पर वगैरह हटे हुए हैं, तो ऐसी फ़ीमेल ना ख़रीदें। आप बिल्कुल भी अंडा होने के चक्कर में ऐसा रिस्क ना लें जिससे कि वो चर्बी लगी हुई फ़ीमेल आपके पास आ जाए और वो ब्रीड ना करे। और चौथा दोस्तों आपको जो चीज़ देखनी है अपनी फ़ीमेल ख़रीदने से पहले, वो आपको ये देखना है कि आपको कलर पे बिल्कुल भी नहीं जाना है। आपको ये नहीं देखना कि कौन से कलर की मुझे फ़ीमेल लेनी है। आपको इस बात का ख्याल रखना है, ये बात गौर करना है कि आपको एक्टिव फ़ीमेल लेनी है, जो फ़ीमेल बहुत ज़्यादा एक्टिव हो, फ्लाई कर रही हो, उड़ रही हो, ज़मीन पर ना बैठी हो, जाली पकड़ के ना लटक रही हो। ऐसी फ़ीमेल को आप ना लें जो फ्लाई कर रही हो, अच्छे से उड़ रही हो, खूब एक्टिव फीमेल हो। भले ही उसका कलर आपको पसंद ना आ रहा हो, लेकिन आप ऐसी फ़ीमेल ख़रीदेंगे जो एक्टिव होगी तो वो बहुत जल्दी जाके पेयर लगाएगी और ब्रीड भी जल्दी करेगी। और दोस्तों पांचवा ख्याल जो आपको रखना है वो इस बात का ख्याल रखना है कि आपकी जो फीमेल आपको लें तो वो देख लें कि उसकी जो वेंट है वो गीली ना हो रही हो। हो सकता है कि बर्ड्स को मोशन लग रहा हो उस फीमेल को, तो जो मोशन लग रहा होता है फीमेल को तो वो बीमार होती है दोस्तों। और बीमार bird का ये भी होता है कि वो आपके घर आकर मर भी सकता है और वो ब्रीड तो बिल्कुल ही नहीं करेगा क्योंकि वो बीमार है। तो आप ऐसे bird को ना लें, आप उसकी वेंट अच्छे से चेक कर लें, अगर वेंट गीली नहीं है तो आप ऐसी फ़ीमेल को ले सकते हैं। और दोस्तों छठा ख्याल जो रखना है, छठी निशानी जो आपको फ़ीमेल के अंदर देखनी है वो आपको ये देखना है कि फ़ीमेल की जो टेल होती है और उसके फ़ेदर होते हैं दोस्तों वो पूरे होने चाहिए। ऐसा ना हो उसके पर वगैरह झड़ रहे हों, उसके पर पूरे ना हो, उसकी पूंछ जो है वो टूटी हुई हो, तो ऐसी फ़ीमेल आप ना लें, क्योंकि हो सकता है वो कंडम bird हो और वो जो है ब्रीड भी करेगा तो आगे चलकर उसके जो चिक्स निकलेंगे वो भी कंडम होंगे। तो आप फीमेल को अच्छे से चेक कर लें कि उसके पर वगैरह पूरे हैं, उसकी पूंछ वगैरह पूरी है, तो ऐसी फ़ीमेल को ही आप ख़रीदें। और दोस्तों लास्ट निशानी जो आपको देखनी है अपनी फ़ीमेल के अंदर, वो आपको ये देखना है कि उसके पंजे मुड़े हुए ना हो।
देखिए, बहुत से bird के जो हैं, आपने देखा होगा कि पंजे टेढ़े होते हैं, पैर जो हैं टेढ़े होते हैं, तो ऐसी फ़ीमेल बिल्कुल ना लें, क्योंकि जब मैटिंग होती है तो फीमेल स्टिक को पकड़ती है अच्छे से, उसके बाद ही मैटिंग हो पाती है अच्छे से। अगर फीमेल के पैर ख़राब हैं तो वो स्टिक को पकड़ नहीं पाएगी, लकड़ी को नहीं पकड़ पाएगी, जिसकी वजह से प्रॉपर मैटिंग नहीं होगी और मैटिंग प्रॉपर नहीं हो पाएगी तो एग्स भी फर्टाइल नहीं होंगे और ब्रीड भी नहीं हो पाएगी। तो ये बातों का आपको ख्याल रखना है, ये सातों निशानियाँ आपको देखनी है दोस्तों। जब भी आप फ़ीमेल ख़रीदें तो आप इस बात का गौर कर कर लें कि फ़ीमेल में ये सब कमियाँ ना हो, पूरी तरह से फ़ीमेल जो है अच्छी हो, एक्टिव हो, ऐसी फ़ीमेल को ही आपको ख़रीदना है। जब आप ऐसी फ़ीमेल लेकर आएंगे अपने घर तो वो बहुत जल्दी आकर आपके घर ब्रीड करेगी और आपके माहौल में भी बहुत जल्दी सेट हो जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की video. वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, इजाज़त दीजिए। Okay, good bye.